हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से aro 2016 री एग्जाम प्रीलिम्स के लिए। जीएस का mock test करेंगे यहाँ पर हम लोग। इसमें जीएस और reasoning के सवाल होंगे। तो सबसे पहले जीएस के सवाल देखते हैं, reasoning के सवाल देखेंगे हम लोग बाद में। अगर आप ये पूरी सीरीज जो है हमारी बाय करना चाहते हैं तो ये दो गिवन नंबर है, इन पर आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, टेलीग्राम कर सकते हैं इस गिवन नंबर पर और अधिक जानकारी इसके बारे में प्राप्त कर सकते हैं। हमारी full length test series है, आपकी ये हिंदी की भी है, जीएस की भी है और आपकी सेक्शनल mock test भी इसमें शामिल हैं। करीब जो है क्वेश्चंस की संख्या कुल मिलाकर के 1200-1300 हो जाती है, आप इसको एक साथ बाय कर सकते हैं। तो पहला question है जीएस का कि निम्न में से कौन सी भारत शासन अधिनियम या फिर भारत सरकार अधिनियम 1919 की विशेषताएं हैं। पहली विशेषता दी है कि इस अधिनियम में केंद्रीय और प्रांतीय विषयों को पृथक कर दिया था, central and provincial subjects were separated in this act, correct है ये। इस अधिनियम ने पहली बार द्विसदनीय व्यवस्था प्रारंभ की थी, ठीक है, बाइकैमरल सिस्टम इसी से आया था। तुम्हारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बोथ, दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर आपके सही हो रहे हैं, option number C. Second number में बताना है करेक्ट स्टेटमेंट क्या है। पहला स्टेटमेंट है कि क्रिप्स मिशन आया था, क्रिप्स, क्रिप्स मिशन या फिर क्रिप्स प्रपोजल कह सकते हैं 1942 में, करेक्ट दिया हुआ है। उसके बाद दिया हुआ है कि मुस्लिम लीग ने क्रिप्स प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया था। कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने ही अस्वीकार किया था अपने अपने कारणों से। मुस्लिम लीग का सबसे बड़ा कारण इसको अस्वीकार करने का था कि इसने सिंगल यूनियन की बात कही थी, संघ बनाने की बात कही थी, पाकिस्तान की डिमांड को लिटरली नकार दिया था, ठीक है। हमारे question का करेक्ट आंसर हो जाएगा ओनली ए, यानी only one statement is correct, second incorrect है। भारतीय संविधान में संसद की संप्रभुता का सिद्धांत किससे लिया गया है? ये लिया गया है यूके के पार्लियामेंट से इंस्पायर्ड है, ब्रिटेन की संसद से, क्योंकि इसमें प्राइम मिनिस्टर का रोल काफ़ी अहम होता है यूके की पार्लियामेंट में, और उसी से इंस्पायर्ड भारत की पार्लियामेंट में कुछ लोग इसको कहते हैं कि ये prime ministerial form of government है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर की भूमिका बहुत अहम होती है और संसद की भूमिका अहम होती है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट है। संविधान की प्रस्तावना में उल्लिखित इन शब्दों को उनके क्रम में व्यवस्थित करना है, जो सबसे पहले आए उसको पहले रखेंगे। सबसे पहले जस्टिस की बात की गई है, फिर इक्वलिटी की और फिर ये जो समता की, इक्विटी की। तो हमारा question का करेक्ट आंसर बन जाएगा 3 1 2, justice liberty equity, option number C, 3 1 2। निम्न राज्यों को उनके सृजन के सही क्रम में व्यवस्थित करें, जो सबसे पहले सृजित हुआ था उसको पहले रखेंगे। तो छत्तीसगढ़ 1 नवंबर 2000 को अस्तित्व में आया और फिर आया अस्तित्व में उत्तराखंड 9 नवंबर को बना था उत्तर प्रदेश से अलग होकर के, और झारखंड बना था 15 नवंबर को बिहार से अलग होकर 2000 में। हमारे question का करेक्ट आंसर बनेगा सबसे पहले छत्तीसगढ़, फिर उत्तराखंड, फिर झारखंड, यानी कि 3 1 2, ऑप्शन नंबर डी 3 1 2।
सिक्स्थ में बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। संपत्ति के अधिकार को बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा मूल अधिकारियों की सूची से डिलीट किया गया, जबकि ऐसा हुआ था कि चवालीसवां संविधान संशोधन था जिससे इसको हटाया गया था। तो पहला इनकरेक्ट हो गया। संपत्ति के अधिकार को यानी राइट टू प्रॉपर्टी को अब एक लीगल राइट बना दिया गया है आर्टिकल नंबर 300 ए के तहत संविधान के द्वारा, ये करेक्ट है। तो हमारा करेक्ट बनेगा ओनली टू यानी कि बी। भारतीय संविधान के अनुसार धर्म के अंतःकरण के अधिकार के निम्न में से कौन कौन से अधिकार शामिल हैं? अंतःकरण की स्वतंत्रता, मानने की स्वतंत्रता, ठीक है, और आचरण करने का अधिकार, प्रसार करने का अधिकार, आस्था का अधिकार, आचरण का, प्रसार का और अंतःकरण की स्वतंत्रता। तो सभी के सभी इसमें शामिल हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट है, ऑल ऑफ द अबव. निम्न में से कौन से रिट को सार्वजनिक प्राधिकरण और व्यक्तिगत दोनों के खिलाफ जारी किया जा सकता है? तो ये हो सकता है हीबियस कॉर्पस में, तो प्राइवेट इंडिविजुअल के लिए भी हो सकता है और पब्लिक अथॉरिटी के लिए भी हीबियस कॉर्पस जारी किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए। आप हमको ये कमेंट करके बताइए कि रिट्स जो हमारे संविधान में है ये किस लॉ से या फिर किस देश के संविधान से इंस्पायर्ड हैं। निम्न में से कौन सा अनुच्छेद लोक सेवाओं से न्यायपालिका को पृथक करता है? तो इसमें जो है जुडिशियरी, जुडिशरी को एग्जीक्यूटिव से अलग करता है article number 50, option number B. भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को किस देश के संविधान से प्रेरित होकर के शामिल किया गया है? Indian constitution has included fundamental duties inspired by, इसका आंसर रशिया होगा, option number C. USSR constitution जो अब रशिया बन चुका है इससे इंस्पायर्ड है, और जस्टिस का कॉन्सेप्ट भी जो है सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल वो जो है ये भी रशिया से इंस्पायर्ड है, रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से, ऑप्शन नंबर सी। राजमन्नार समिति का गठन जो है किस पर्पस से किया गया था? इन्होंने जो है अपने रिकमेंडेशंस दिए थे सेंटर स्टेट रिलेशंस पर आधारित, तमिलनाडु गवर्नमेंट ने इनको अपॉइंट किया था। राजमन्नार समिति पीवी राजमन्नार की अध्यक्षता में, ठीक है। राजमन्नार हो गया आपका, सरकारिया आयोग हो गया, इनकी रिकमेंडेशंस कब बने थे, कब रिपोर्ट सबमिट की, इनके बारे में आपको देखना चाहिए सेंटर स्टेट रिलेशंस से खासकर। निम्न में से सही कथन कौन सा है? अनुच्छेद तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपातकाल संबंधित है, करेक्ट है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन राष्ट्रपति शासन से संबंधित है, ये दोनों ही करेक्ट हैं। आंसर हो जाएगा हमारा both, one and two both correct. अगला question है थर्टीन नंबर, इसमें अनुच्छेद चौहत्तर में प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी, ये लिखा हुआ है, ये रॉन्ग है, ये आर्टिकल नंबर पिछहत्तर में लिखा हुआ है। उसके बाद दिया हुआ है कि आर्टिकल नंबर पिछहत्तर में दिया हुआ है कि राष्ट्रपति को सलाह और सहायता देने के लिए मंत्री परिषद एक होगी। तो आपको बता दें कि मंत्री परिषद जो है ये सलाह देगी प्राइम मिनिस्टर को, ना कि जो है राष्ट्रपति को। तो इस तरीके से दोनों ही जो है रॉन्ग हो जाएंगे, हमारा स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा नन, यानी कि कोई भी करेक्ट नहीं है इसमें।
निम्न में से कौन सा उपबंध धन विधेयक के अंतर्गत नहीं आता है? किसी कर का अधिरोपण, ठीक है, इम्पोजिशन ऑफ एनी टैक्स ये आता है। आ, केंद्र सरकार द्वारा उधार लिए गए धन का विनियमन, regulation of money borrowed by the central government ये आता है। मनी बिल के अंतर्गत भारत की संचित निधि से धन का विनियोग भी बिल्कुल आता है, लेकिन जुर्मानों और अन्य शास्तियों का अधिरोपण नहीं, imposition of fine and other penalty ये मनी बिल के अंतर्गत नहीं आएगा। Option number D. Question number 15, पहला स्टेटमेंट है कि अलप्तिगिन या फिर अलप्तिगिन महमूद गजनवी का एक तुर्क गुलाम था। एक्चुअली ये ओटोमन स्लेव था, उसका गुलाम नहीं था, ठीक है, गजनी, गजनवी का गुलाम नहीं था, ये एक जो है सामानी लोगों का, सामानी तुर्कों का गुलाम था, ठीक है। अलप्तगीन का साम्राज्य काबुल से लेकर गजनी तक फैला हुआ था, ये करेक्ट है। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा B, only second. Question number 16 है, इस समिति का उद्भव 1921 में हुआ था। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद जॉन मथाई की सिफारिश पर इसका सृजन किया गया था। वर्तमान में इसमें 30 सदस्य होते हैं और लोकसभा से चुने जाते हैं। हम किस समिति के बारे में बात कर रहे हैं? तो ये समिति है आपकी estimates committee, option number B. इसको बोलते हैं प्राक्कलन समिति। निम्न में से सही कथन चुनना है। महमूद गजनी ने 1001 ईस्वी में पेशावर में जयपाल को हराया था, करेक्ट है ये। उसके बाद 1009 ईस्वी में महमूद गजनी ने सिंधु नदी के पास आनंद पाल को हराया था, जो कि जयपाल का पुत्र था। तो दोनों यहाँ पर सही है आपके, आंसर हो जाएगा यहाँ पर बोथ, सी सही है यहाँ पर बोथ। निम्न में से सही कथन चुनना है। पहला है कि महमूद गजनी ने नौ सौ अट्ठानवे ईस्वी से 1030 ईस्वी तक शासन किया, करेक्ट है ये। फिरदौसी महमूद गजनी का दरबारी था, शाहनामा की रचना फिरदौसी ने की है, तो यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे तीनों ही, 1 2 एंड 3। आंसर हो जाएगा यहाँ पर all of the above, all of the above. Nineteenth में पहला है स्टेटमेंट, महमूद गजनी ने अपने आरंभिक हमले उन हिंदू शाही राजाओं पर किए जो अफगानिस्तान और पंजाब में शासन कर रहे थे, ठीक है, ये करेक्ट है। हिंदू शाही राजाओं पर किया था आक्रमण, और इन राजाओं की राजधानी काबुल थी, जो है काबुल नहीं थी इनकी कैपिटल, इनकी कैपिटल जो है पेशावर के पास या रावलपिंडी के पास हम लोग कह सकते हैं थी, काबुल के पास नहीं थी। तो हमारा करेक्ट आंसर बनेगा ओनली वन, सेकंड हो जाएगा इनकरेक्ट। इनकी कैपिटल को बोलते थे उद्भांड। फुतुहत ए आलमगिरी किसकी रचना है? फुतुहत ए आलमगिरी है ईश्वरदास नागर की, option number A, Ishwardas Nagar. Gulbadan Begum की जो है हुमायूं नामा है, ध्यान रखिएगा। और फिर अगर पूछ ले कि आलमगीर नामा किसकी है, तो वो है मोहम्मद कासिम मिर्जा की।
अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? अशोक का पुत्र कुणाल उसका उत्तराधिकारी था, हालाँकि बहुत कम समय के लिए उसने शासन किया। अशोक का उत्तराधिकारी कुणाल था, ठीक है। अशोक का पिता कौन था? बिंदुसार था। निम्न में से कौन सा मौर्य वंश का शासक नहीं है? तो मौर्य वंश का अशोक है, बिंदुसार है, चंद्रगुप्त मौर्य तो है ही। अजात शत्रु जो है ये हर्यंक वंश का था, ठीक है। मगध मगध की जो प्रारंभिक डायनेस्टी थी हर्यंक वंश, उसका शासक था ये अजात शत्रु। इसकी डायनेस्टी को पितृहंता डायनेस्टी भी कहते हैं। किंग खारवेल के बारे में, शासक कारवेल के खारवेल के बारे में जो कलिंग का शासक था, इसके बारे में जानकारी कहाँ से मिलती है? जानकारी मिलती है हाथी गुम्फा लेक से, ठीक है, भुवनेश्वर के पास जो है ओडिशा में, ऑप्शन नंबर ए। सबसे पहले किस गुप्त शासक ने महाराजाधिराज की उपाधि प्राप्त की थी? महाराजाधिराज की उपाधि सबसे पहले प्राप्त की थी चंद्रगुप्त ने, बाद में मौखरी वंश के शासकों ने भी कहीं कहीं प्राप्त किया, इसको वाकाटक लोगों ने भी अपनाया और काफी फिर बढ़ता गया। करीब आठ शासक हैं जिन्होंने महाराजाधिराज की उपाधि ली, लेकिन सबसे पहले ली थी चंद्रगुप्त प्रथम ने। इनमें से किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा गया है? कविराज कहा गया है, इनके सिक्कों में इन्हें वीणा बजाते हुए भी दिखाया गया है। यह है समुद्रगुप्त। नेपोलियन ऑफ इंडिया इनको कहा गया है समुद्रगुप्त, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है? इंडिया काउंसिल एक्ट 1861 सही है। प्रार्थना समाज यहाँ पर रॉन्ग दिया हुआ है क्योंकि इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ सड़सठ के करीब, है ना। और किसने स्थापना करवाई थी? केशव चंद्र की सहायता से। किसने की थी? आत्माराम पांडुरंग ने। तो ये वाला जो है रॉन्ग हो जाएगा, बाकी सारे करेक्ट हैं। आर्य समाज अठारह सौ पचहत्तर सही है। कूका रिवॉल्ट जो है अठारह सौ बहत्तर तक चला था, हालाँकि इसकी शुरुआत हो गई थी अठारह सौ बयालीस में ही। तो हमारा क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रमिक क्रम में लगाना है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाने के लिए अगर आपको थोड़ा भी हिंट मिल गया कि कौन सी घटना किसके बाद हुई थी तो काम बन जाता है। देखिए सबसे पहले क्या चीज़ रही होगी? सबसे पहले रॉलेट एक्ट आया था, उसी के विरोध में जलियांवाला बाग कांड हो गया था, ठीक है। और टू वन जो है एक साथ आएँगे, टू वन कहीं भी जो है दो जगह एक साथ हैं, तो ये डी और ए वाले जो है ऑटोमेटिकली डिस्कार्ड हो जाएँगे, बचता है बी और सी वाला ऑप्शन। पूर्ण स्वराज की मांग जो है 1930 में हुई थी, ठीक है, लाहौर सेशन के बाद रावी नदी के पास जब झंडा फहराया गया था, वो सब चीज़ें। तो फोर सबसे लास्ट में आना चाहिए, तो फोर आ रहा है सी सबसे लास्ट में सी में। हमारा करेक्ट आंसर बनेगा two one two four two one four three four, ठीक है, C two one three four. और एक्चुअल डेट्स अगर हम देखें, जलियांवाला बाग कांड तेरह अप्रैल 1919 को, रॉलेट अधिनियम 6 अप्रैल 1919 को, साइमन कमीशन की नियुक्ति 1927 को और पूर्ण स्वराज की मांग उन्नीस सौ उनतीस को। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? अठारह सौ छिहत्तर में की थी सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस ने, ठीक है। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर B and C, both B and C, B and C होना चाहिए यहाँ पर।
अब इन घटनाओं को कालानुक्रमिक क्रम में अरेंज करना है तो इलाहाबाद की संधि, प्लासी का युद्ध, अलीनगर की संधि, बक्सर का युद्ध, ठीक है। तो एक तरफ युद्ध है, एक तरफ संधियां हैं। आपको पता हो कि बैटल ऑफ प्लासी हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में, अलीनगर जो है ठीक उससे पहले हुई थी, कुछ महीने पहले, फरवरी उन्नीस सौ सत्तावन में संधि। बैटल हुआ था जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन में लगभग, और बैटल ऑफ बक्सर उन्नीस सौ चौंसठ में हुआ था, और बैटल ऑफ बक्सर का ही परिणाम था ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद। बस यहाँ पर कहानी बन जाएगी। यहाँ पर थ्री होगा सबसे पहले, क्योंकि अलीनगर की संधि बैटल ऑफ प्लासी से पहले हुई थी, फिर थ्री टू होगा यहाँ पर, और फिर बैटल ऑफ बक्सर उन्नीस सौ चौंसठ में और ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद उन्नीस सौ पैंसठ में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा आंसर बन जाएगा। और एक्चुअल इवेंट्स अगर हम देखें कब कब हुए थे, तो इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ में, बैटल ऑफ प्लासी तेईस जून को हुआ था, सॉरी जुलाई मैंने बोल दिया, तेईस जून उन्नीस सौ सत्तावन को। ट्रीटी ऑफ अलीनगर हुआ था फरवरी उन्नीस सौ सत्तावन को, और बैटल ऑफ बक्सर हुआ था बाईस अक्टूबर उन्नीस सौ चौंसठ को। अगला क्वेश्चन है हमारा कि अंग्रेजों द्वारा टीपू सुल्तान की हार के पूर्व में, यहाँ पर बाद लिखा हुआ है लेकिन हम इसको पूर्व कंसीडर करेंगे according to the question, before the defeat of Tipu Sultan by Britishers, किसका राज था यहाँ पर? तो यहाँ पर वोडेयार वंश के शासकों का राज था, जो फिर हैदर अली ने उसको उनसे छीन लिया था, ठीक है। वोडेयार डायनेस्टी शासन करती थी। इनके आखिरी जो शासक थे उनका नाम चिक्का कृष्णदेव राव ऐसा करके था, चिक्का राव द्वितीय ऐसा करके। उनका एग्जैक्ट नाम आपको पता है तो बताइए कमेंट करके। निम्न में से कौन सा आंदोलन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद हुआ था? ठीक है, तो फकीर विद्रोह और सन्यासी विद्रोह ये काफी पहले हुए थे, ठीक है, आ, मतलब सत्रह सौ के करीब हुए थे। और वेल्लोर विद्रोह हुआ था पहला, इसको आ, सैनिक विद्रोह माना जाता है, अठारह सौ दो में हुआ था। कूका मूवमेंट जो है ये अठारह सौ बयालीस में शुरू जरूर हो गई थी, लेकिन ये कंक्लूड हुई थी अठारह सौ बहत्तर तक, ठीक है। तो कूका मूवमेंट को यहाँ पर हम मान लेंगे कि ये जो है सबसे पहले हुआ है, मतलब अठारह सौ सत्तावन की बैटल से पहले हुआ है, मतलब बाद में हुआ है, बाद तक चला था, ये मानेंगे इसको। ऑप्शन नंबर ए। शुरुआत हो गई थी अठारह सौ बयालीस के पास ही, लेकिन कंक्लूड हुआ था ये अठारह सौ बहत्तर तक। बाद बीच बीच में रिवाइव होता रहा। सबसे पहले इसकी शुरुआत की थी बाबा राम सिंह ने और भगत जवाहरमल ने। Question नंबर थर्टी टू, उन्नीस सौ सोलह के कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? ये की थी अंबिका चरण मजूमदार ने। Option number C. Lucknow pact था ये, मुस्लिम लीग और कांग्रेस एक साथ आ गए थे, मतलब और कह सकते हैं हम लोग मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट एक साथ आ गए थे सूरत स्प्लिट के बाद से। तो अंबिका चरण मजूमदार यहाँ पर अध्यक्ष थे इस लखनऊ सेशन में। Question नंबर थर्टी थ्री, निम्न में से कौन सी कांग्रेस के उग्रवादी चरमपंथी या फिर एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स की विशेषता नहीं थी? तो स्वराज की मांग करते थे, भारतीय साहित्य के समर्थक थे, जनमान्य जन सामान्य की शक्ति एवं त्याग की भावना पर उनकी पूर्ण निष्ठा थी। उनकी निष्ठा किसके प्रति नहीं थी? ब्रिटिशर्स के प्रति उनकी निष्ठा बस नहीं थी, उनका विश्वास नहीं था, उनकी आस्था नहीं थी, उनकी निष्ठा नहीं थी ब्रिटिशर्स के प्रति, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। उनको कोई बिलीफ नहीं था ब्रिटिश जस्टिस में।
अखिल भारतीय किसान सभा के संस्थापक कौन है? अखिल भारतीय किसान सभा के संस्थापक हैं स्वामी सहजानंद सरस्वती। ये बार बार जो है यूपीपीसीएस में भी आया हुआ question है और बिहार पीसीएस भी इसको पूछता है। ऑप्शन नंबर सी। अखिल भारतीय किसान सभा के संस्थापक कौन थे? अखिल भारतीय किसान सभा के संस्थापक थे आपके, ये हम देख चुके हैं। आगे है कि बॉम्बे क्रॉनिकल पत्रिका के संपादक कौन थे, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका Firoz Shah Mehta, option number C. खुले कमरे के किसी एक खाली कोने में सेंट की खुली शीशी रख देने पर उसकी महक जो है फैल जाती है पूरे कमरे में, ऐसा किस कारण से होता है? ये फिनोमिना है आपका डिफ्यूजन, ठीक है, विसरण इसको बोलते हैं। तो जो कंसंट्रेशन है सेंट का वो पूरे एनवायरनमेंट से बहुत ज़्यादा कंसंट्रेटेड है, तो एनवायरनमेंट में फैल करके डाइल्यूट होने का प्रयास करता है। ये है डिफ्यूजन, ऑप्शन नंबर सी। लोहे को जंग रोधक बनाने के लिए उस पर किसका लेप लगाया जाता है? रस्ट प्रूफ बनाने के लिए गैल्वनाइजेशन किया जाता है लोहे पर। गैल्वनाइजेशन किसका होता है? जिंक की कोटिंग चढ़ाई जाती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। बर्फ पानी पर क्यों तैरती है? बर्फ पानी पर इसलिए तैरती है क्योंकि बर्फ का घनत्व पानी की अपेक्षा कम होता है। The density of ice is relatively lower than that of water, option number B यहां पर होगा। निकट दृष्टि दोष का निवारण कैसे होगा? मायोपिया को क्योर कैसे करेंगे? मायोपिया यहाँ पर दिखाया जा रहा है फिगर नंबर एक में कि ये मायोपिया है। यहाँ पर जो रेटिना पर इमेज बननी चाहिए थी वो उससे पहले ही यहाँ पर रे जो है कन्वर्ज हो जाती है। तो यहाँ पर अगर आप एक कॉन्केव लेंस रख देंगे इस तरीके का, तो जो रेस जो है पहले ही कॉन्केव मतलब ये जो है कन्वर्ज हो जा रही थी, इसको थोड़ा और सही कर देगा और फिर ये यहाँ पर सही जगह पर रेटिना पर कन्वर्ज होगी और इमेज सही बनेगी। फिर इस तरीके से करते हैं। तो क्या यूज किया हमने? कॉन्केव लेंस। आंसर हो जाएगा इसका B, concave lens. Question number forty, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ बिजली का सुचालक है? तो बिजली का सुचालक यहाँ पर आपका होगा ग्रेफाइट, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से कौन कौन सा उपकरण जो है रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में रूपांतरण करेगा, यानी कि केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कैसे कन्वर्ट होगी? बैटरी के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। धूप के चश्मे बनाने के लिए किस कांच का प्रयोग किया जाता है? तो फ्लिंट ग्लास का प्रयोग करते हैं धूप के चश्मे बनाने के लिए। निम्नलिखित में से कौन सी धातु जल के साथ अभिक्रिया करने पर हाइड्रोजन का उत्सर्जन नहीं करती है? तो लिथियम करता है आपका, सोडियम भी करता है, पोटेशियम भी करता है, कैडमियम नहीं करता है, ऑप्शन नंबर बी। पीयूष ग्रंथि या फिर पिट्यूटरी ग्लैंड जो है ये कहाँ पर लोकेटेड होता है? ब्रेन के नीचे, below the brain, option number B.
यीस्ट कोशिका में मुख्य एंजाइम कौन सा होता है? तो ये होता है zymase, option number B. Cellular respiration कहाँ पर होता है? सेल्यूलर रेस्पिरेशन होता है आपका माइटोकॉन्ड्रिया में, ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से कौन सा जैविक ऊर्जा का अंतिम स्रोत है? अंतिम स्रोत का मतलब जिससे प्लांट को एनर्जी मिल रही है और बाद में प्लांट जो ग्लूकोज बनाता है उससे पूरी दुनिया को मिलती है। तो प्लांट को किससे मिलती है? सोलर एनर्जी से, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही होगा। सूर्य का प्रकाश न मिलने के कारण बच्चों को कौन सा रोग हो सकता है? तो सूर्य का प्रकाश मिलने से मिलेगा नहीं उनको विटामिन डी, विटामिन डी नहीं मिलेगा तो हो सकता है उनको विटामिन डी की कमी से होने वाला रिकेट्स, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, रिकेट्स। टाइफाइड और कोलरा जो है ये किससे होता है? तो ये दूषित पानी से होता है, ठीक है, जलजन्य रोग है ये, वाटर बॉर्न डिसीज है। चाय पीने के बाद अत्यधिक मूत्र की मात्रा किस कारण से बनती है? क्योंकि चाय में होता है आपका कैफीन, ऑप्शन नंबर बी। महिला उद्यमिता मंच या फिर वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप प्लेटफॉर्म किसके द्वारा शुरू किया गया है? ये शुरू किया गया है भारत के थिंक टैंक के द्वारा, नीति आयोग के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में जम्मू कश्मीर के लिए सृजित परिसीमन आयोग का अध्यक्ष निम्नलिखित में से किसे बनाया गया है? तो परिसीमन आयोग जो है जे एंड के के लिए भी, नागालैंड, असम, मणिपुर के लिए ये करने वाला है डिलिमिनेशन, यानी कि फिर से परिसीमन बनेगा। कैसे क्या कॉन्स्टिट्यूएंसीज रहेंगी, इसके लिए चार सदस्यीय जो है समिति बनाई गई है। इसकी अध्यक्ष रहेंगी रंजना प्रकाश देसाई, जो कि पूर्व सुप्रीम कोर्ट जज रह चुकी हैं। ये अध्यक्षता करेंगी इसकी चार सदस्यों की, और चार सदस्य जो हैं ये आएंगे वहाँ के स्टेट इलेक्शन कमीशन से, और एक रहेंगे इलेक्शन कमिश्नर के नॉमिनी जो कि हैं इसमें सुशील चंद्रा। ये भी पूछ सकते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने अपना नॉमिनी जे एंड के के लिए किसे बनाया है या किसे भेजा है, तो अपने इलेक्शन कमिश्नर को भेजा है जिनका नाम है श्री सुशील चंद्रा। और इस समय हमारे सीईसी यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? श्री सुनील अरोड़ा। भारत में भौगोलिक संकेतकों के पंजीयन का कार्यालय कहाँ पर स्थित है? तो स्थित है चेन्नई में, ऑप्शन नंबर डी। लैंगिक सामाजिक नियम सूचकांक किस संस्था द्वारा जारी किया जाता है? जेंडर सोशल नॉर्म्स इंडेक्स जारी किया जाता है यूएनडीपी के द्वारा, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा। पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन ओपेक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है बताना है। ओपेक का हेडक्वार्टर वियना में है, जो कि कैपिटल है ऑस्ट्रिया की, ऑप्शन नंबर डी। अंतर्राष्ट्रीय शस्त्र हस्तांतरण रिपोर्ट 2019 के अनुसार विश्व का सबसे बड़ा शस्त्र आयातक देश 2019 तक कौन रहा है? 2015 से 19 तक ये रहा है भारत। दूसरा पूछा है तो है भारत, पहला पूछा होता तो यूएस होना चाहिए यहाँ पर, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट है। ये आ सकता है एग्जाम में, बहुत जरूरी डेटा है ये।
अच्छा, इसमें करेक्शन करेंगे, इसमें पूछ रहे हैं कि वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट जो है आर्म इंपोर्टर कौन है। आर्म इंपोर्टर सेकंड नंबर पर हमने बता दिया इंडिया है, ये सही है, लेकिन फर्स्ट पर अमेरिका नहीं है, फर्स्ट पर है सऊदी, ऑप्शन नंबर डी, ये सही कर लीजिएगा आप। सेकंड पर पूछे तो इंडिया है, फर्स्ट पर पूछे तो सऊदी अरब है, इन चार सालों के डेटा में। सीमा क्षेत्र विकास कार्यक्रम किसके द्वारा चलाया जाता है? तो बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम चला जाता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। कच्चाथीवु द्वीप जो है ये कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है आपका गल्फ ऑफ मन्नार में, मन्नार की खाड़ी में, ऑप्शन नंबर डी। पहले विवादित था भारत और श्रीलंका के बीच, इस समय जो है श्रीलंका के पास है ये। आप लोकेशन देख सकते हैं रफली, ये यहाँ पर है, ये कच्चाथीवु है और यहाँ पर पाक स्ट्रेट है, यहाँ पर गल्फ ऑफ मन्नार है। तो गल्फ ऑफ मन्नार में इसकी लोकेशन मानेंगे, ये इंडिया है और इधर पे श्रीलंका दिखाया गया है। हिंद महासागर आयोग का सृजन कब किया गया था? Indian Ocean Commission was formed in 1982, option number B. Solar charkha mission जो है ये किस मंत्रालय ने चलाया था? सौर चरखा मिशन चलाया गया था जून 2018 में करीब, एमएसएमई डे के दिन। तो एमएसएमई के अंतर्गत ही आता है, ministry of micro small and medium enterprises के अंतर्गत आता है सौर charkha mission, option number C. Bharat pharma Bharat medical device सम्मेलन 2020 ये कहाँ पर हुआ था? ये वो था गांधीनगर गुजरात में, और फिक्की ने इसको आयोजित किया था, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में कलाकारों के लिए पेंशन और चिकित्सा सहायता के लिए योजना शुरू करने वाला मंत्रालय कौन सा है? तो ये शुरू किया था मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने। हाल ही में नहीं बोलेंगे, ये काफ़ी पहले आया था, ये प्रोविजंस इसके बीच बीच में सुनने में आते रहते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर देता है आर्टिस्ट्स को और पेंशन देता है आर्टिस्ट को और मेडिकल असिस्टेंट्स भी, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प एक आभासी मुद्रा का उदाहरण है? वर्चुअल करेंसी है आपकी लिब्रा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, फेसबुक की करेंसी है लिब्रा, ये क्रिप्टो करेंसी का एग्जाम्पल है। कृषि निर्यात नीति को कब शुरू किया गया था? लेटेस्ट जो एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट पॉलिसी आई है ये कब आई थी? 2018 में, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में उत्तराखंड राज्य ने अपने किस शहर को दूसरी राजधानी घोषित किया है? यह उनकी ग्रीष्मकालीन राजधानी रहेगी, इसका नाम है गैरसैंण, ऑप्शन नंबर डी, गैरसैंण। सुपोषित मां अभियान के बारे में सही कथन बताइए कौन सा है? पहला कथन है कि उत्तर प्रदेश के लखनऊ में इसे शुरू किया गया, जो कि रॉन्ग है। कोटा राजस्थान में इसको शुरू किया गया है, वो सही है। कोटा राजस्थान से लोकसभा सीट है ओम बिरला की, जो कि हमारे स्पीकर हैं प्रेजेंट, और उन्होंने इसका इनॉग्रेशन किया था। तो ये दोनों स्टेटमेंट हो गए गलत, सही वाले हमने आपको बता ही दिए, आंसर हो जाएगा डी। मानवाधिकार के उच्चायुक्त का कार्यालय जो है इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है बताना है। कुछ मिला के पूछा है यूएनएचसीआर जो है United Nations High Commission for Human Rights से कहाँ पर है? यह आपका जिनेवा स्विट्जरलैंड में, ऑप्शन नंबर बी।
काला कार्बन जो है या फिर ब्लैक कार्बन जो है ये कैसे प्रोड्यूस होता है? काला कार्बन का जो सोर्स होता है वो होता है इनकम्प्लीट कंबशन, ठीक है, incomplete combustion of fossil fuels and biomass, ये हो जाएगा आपका ब्राउन कार्बन। और वहीं फॉर एग्रीकल्चरल बायोमास के बर्न होने से, वुड बर्निंग से, वुड की कंप्लीट बर्निंग से जो भी गैस निकलेगी वो आ जाएगी आपकी ब्राउन कार्बन में। Humic like substances, bio aerosols जो हैं आपके ब्राउन कार्बन में आ जाएंगे। Black carbon, brown carbon, blue carbon, green carbon, इनके बारे में अच्छे से पता होना चाहिए आपको, ये टर्म्स आजकल पूछे जा रहे हैं। सबसे पहले हमको बताना है इनर लाइन परमिट सुविधा कब शुरू की गई थी। तो बंगाल फ्रंटियर रेगुलेशन एक्ट आया था अठारह सौ तिहत्तर में, उसके तहत इनर लाइन परमिट की बात आई थी सामने, option number A. National explosive detection workshop ये कहाँ पर है? यह है पुणे महाराष्ट्र में, ऑप्शन नंबर बी। इकहत्तर नंबर question है, पृथ्वी अपनी अक्षीय सतह पर छाछठ दशमलव ये हाफ डिग्री का कोण बनाती है। ये रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि ये जो है ऑर्बिटल प्लेन पर बनाती है छाछठ दशमलव हाफ का, मतलब साढ़े छाछठ का कोण, और जो है अपना एंगल साढ़े तेईस डिग्री का ये बनाया जाता है एक्सियल सरफेस पर, जबकि इसमें ऑर्बिटल लिखा हुआ है। तो ये चेंज कर दिया है आपस में टर्म्स, इस वजह से दोनों स्टेटमेंट हो जाएंगे रॉन्ग। हमारा आंसर हो जाएगा डी, नन। निम्न में से कौन सा पर्वत भारत में ब्लॉक पर्वत का एक उदाहरण है? भारत में ब्लॉक पर्वत है आपका Satpura, option number B. Bharat के निम्न में से किस भौगोलिक प्रदेश में खनिज भंडार सबसे जो है अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं बताना है। तो भारत के भौगोलिक क्षेत्र में खनिज भंडार पाए जाते हैं वो है Deccan, option number C. Mahogany, ebony, rosewood जो है ये पेड़ पाए जाते हैं किस प्रकार के वनों में? तो पाए जाते हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में, ऑप्शन नंबर बी। जैतून, अंगूर, संतरा इत्यादि की खेती किस प्रकार की जलवायु वाले प्रदेशों में होती है? तो मेडिटरेनियन क्लाइमेट में इस तरह के चीज़ों की खेती होती है, ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से कौन सा जो है सही सुमेलित नहीं है? अर्जेंटीना पंपास सही है आपका, नॉर्थ अमेरिका प्रेरी सही है, साउथ अफ्रीका वेल्ड सही है, ये सब सही है। सेंट्रल अफ्रीका जो है यहाँ पर स्टेपी होना चाहिए, सवाना दिया हुआ है तो ये रॉन्ग है, ऑप्शन नंबर डी। गंगा की निम्न सहायक नदियों को पूर्व से पश्चिम की तरफ आते हुए लगाना है, जो सबसे पूर्व में उसको पहले रखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आ जाएगा महानंदा, फिर आएगा कोसी, फिर आएगा यहाँ पर घाघरा, फिर आएगा गोमती। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। अब रिवर्स जो है ये किस सिटी के किनारे बहते हैं, इनसे मैच करना है। तो लंदन किनारे बहती है थेम्स नदी, और पेरिस के किनारे सीन नदी, मॉस्को के किनारे मॉस्को और बेलग्रेड के किनारे डेन्यूब। तो इस तरीके से मैच कर देंगे इसको, आंसर हो जाएगा यहाँ पर B two one four three, ठीक है, टू वन फोर थ्री।
याकूत जनजाति कहाँ पर देखने को मिलेगी? याकूत जनजाति देखने को मिलती है रशिया, रशिया के टुंड्रा रीजन में, ऑप्शन नंबर ए। निम्न में से कौन सी चोटी भारत में स्थित नहीं है? तो जो एनसीईआरटी में आप देखेंगे क्लास एट्थ या नाइन्थ में एक टेबल दी हुई है, चोटी और कहाँ कहाँ पर वो स्थित हैं, ठीक है। तो माउंट एवरेस्ट आपका नेपाल में है, ये भारत का हिस्सा नहीं है, ऑप्शन नंबर बी। अब घाट्स दिए हुए हैं और कहाँ कहाँ के लिए पैसेज देते हैं उससे मैच करना है, बताना है कौन सा गलत मिलाया हुआ है। तो थाल घाट जो है ये नासिक से मुंबई को करता है, करेक्ट है। भोर घाट नासिक से पुणे को कनेक्ट करता है, करेक्ट। पाल घाट कोची से कोयम्बटूर को करता है, ये भी करेक्ट। सेनकोटा जो है ये तिरुवनंतपुरम से जो है करता है, तिरुवनंतपुरम से, तिरुवनंतपुरम से कनेक्ट करता है मदुरई को, कोची से मदुरई नहीं करता। तो ये वाला हमारा आंसर रॉन्ग हो गया, मतलब ये वाला हमारा करेक्ट आंसर हो गया और ये वाला मैच रॉन्ग है। नेपाल हिमालय किन दो नदियों के बीच स्थित है? नेपाल हिमालय स्थित है काली और तिस्ता के बीच, option number A. Question number तिरासी, निम्नलिखित में से कौन से देश की सीमा एड्रियाटिक सागर से नहीं लगती है? तो यहाँ पर देखें कि एड्रियाटिक सी लगती है इटली से, हमारे ऑप्शन में गिवन है आपकी अल्बानिया भी लग रहा है यहाँ पर, टच कर रहा है सी को, और ये आपका कर रहा है क्रोएशिया भी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं एड्रियाटिक सी ये है, तीन टच हो रहे हैं यहाँ पर, टर्की कहीं नहीं दिख रहा है, टर्की टच नहीं करता, और यही हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया, ये एड्रियाटिक सी को टच नहीं करता। सी एफ सीज क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उत्सर्जन मुख्य रूप से किसके कारण होता है? जीवाश्म ईंधन के दहन से, ठीक है, burning of fossil fuels correct. Coal power station से निकलता है, ये भी करेक्ट। रेफ्रिजरेशन इंडस्ट्री से निकलता है, ये भी करेक्ट। तो आंसर हो जाएगा D, all of the above, सारे के सारे सोर्सेस हैं सी एफ सीज के। वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे मनाया जाता है कब बताना है? वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे मनाया जाता है हर साल पाँच जून को, ऑप्शन नंबर डी। मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है आर्द्र भूमि से, जिनको स्पेशल संरक्षण की जरूरत होती है उनको इसमें रखा जाता है आर्द्र भूमि को। भारत के कौन-कौन सी आर्द्र भूमि जो है इसमें शामिल है आपसे पूछ सकते हैं, तो दो है इस समय, केवलादेव नेशनल पार्क और लोकटाक झील, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर हमारा सही हो जाएगा बी। निम्नलिखित में से कौन सा जीव जो है असमतापी नहीं है? असमतापी नहीं है का मतलब क्या है? समतापी जीव का उदाहरण बताना है, होम्योथर्म का उदाहरण बताना है। जैसे मनुष्य हैं, जैसे कि कुछ जानवर होते हैं चार पैर वाले, बकरी हो गई और बर्ड्स हो गए, ये अपना टेम्परेचर एक समान बनाए रखते हैं कि मान लीजिए 50 डिग्री टेम्परेचर भी हो गया, मानव टेम्परेचर जो है सैंतीस अड़तीस के आसपास रहता है। ऐसा नहीं कि 50 डिग्री फिर मानव का टेम्परेचर भी हो जाए। लेकिन जो आपके कीड़े मकोड़े होते हैं और आर्थ्रोपोडा में जो आते हैं, जैसे कि आपका चमीलियन हो गया, स्नेक हो गया, फ्रॉग हो गया, इनका टेम्परेचर बाहर के टेम्परेचर के हिसाब से बदलता रहता है और इनको कोल्ड ब्लडेड भी कहते हैं। तो अगर यहाँ पर पूछा होता कि कौन सा जो है कोल्ड ब्लडेड नहीं है तो भी इस क्वेश्चन का आंसर होता बर्ड। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। इसमें ट्रांसलेशन थोड़ा सही करेंगे। इसमें पूछा which of the following is not a cold blooded animal, तो बर्ड जो है, ह्यूमंस जो है ये वार्म ब्लडेड एनिमल है, ऑप्शन नंबर डी।
निम्नलिखित में से कौन सी प्रजाति गंभीर रूप से संकटग्रस्त की श्रेणी में आता है? तो गंभीर रूप से संकटग्रस्त है Bengal florican, option number B. Saddle Peak National Park कहाँ पर है? सैडल पीक नेशनल पार्क है आपकी अंडमान निकोबार में, ऑप्शन नंबर सी। उत्तर प्रदेश में मंदिर निर्माण कला का विकास किस काल में हुआ था? तो जो आपको कलाकृति देखने को मिलती है ये गुप्त काल की है, ऑप्शन नंबर बी। ये ब्रह्मावर्त में झांसी में आपको इनकी कलाकृति देखने को मिलती है। अब इसमें मैच करना है रामगढ़ ताल, बखीरा ताल, करेला झील और नवाबगंज झील कहाँ कहाँ पर है। तो रामगढ़ ताल आपका है गोरखपुर में, फिर आपका बखीरा है संत कबीर नगर में, केरला है आपका फिर ये लखनऊ में और नवाबगंज है उन्नाव में। इस तरीके से हम मैच कर देंगे इसको। उत्तर प्रदेश का जिला गोरखपुर जो है किस नदी के किनारे बसा है? ये बसा है राप्ती नदी के किनारे, option number B. Uttar Pradesh में माता टीला जल विद्युत परियोजना किस नदी पर बनी हुई है? तो माता टीला है आपकी बेतवा पर, option number D. Uttar Pradesh राज्य का प्रथम वन्य जीव विहार जो है चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये करेक्ट है, लेकिन इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्तावन में, यहाँ पर लिखा हुआ 2014, तो ये रॉन्ग हो जाएगा। हमारा क्वेश्चन का सही आंसर बनेगा ए, यानी ओनली वन। रामनगरिया मेला कहाँ पर लगता है? रामनगरिया मेला लगता है उत्तर प्रदेश में फर्रुखाबाद में, ऑप्शन नंबर ए। व्यवसायिक रूप से सोडियम कार्बोनेट को किस नाम से जानते हैं? इसको जानते हैं बेकिंग सोडा के नाम से, ऑप्शन नंबर बी। लहसुन की तरह की विशिष्ट गंध जो है इसका कारण क्या होता है? तो सल्फर कंपाउंड जो होते हैं वो लहसुन की तरह महकते हैं, ऑप्शन नंबर सी। कौन सा वनस्पति तेल जो है हृदय रोगियों के लिए उपयुक्त होता है? तो हृदय रोगियों के लिए उपयुक्त है आपका sunflower oil, option number A. Father of food processing यानी खाद्य प्रसंस्करण के जनक किन्हें कहा, कहा जाता है? कहा जाता है Nicolas Appert, option number B. न्यूनतम समर्थन मूल्य भारत सरकार द्वारा वर्ष में कितनी बार घोषित किया जाता है? तो दो बार घोषित किया जाता है, एक बार खरीफ के समय पर, एक बार रबी के समय पर, option number B. Madam Bhikaji Cama के संबंध में कौन सा कथन सही है? मैडम भीखाजी कामा के माता पिता पारसी थे, ठीक है, उन्होंने पेरिस इंडियन सोसाइटी की स्थापना की थी। मैडम कामा ने दादा भाई नौरोजी के निजी सचिव के रूप में कार्य किया हुआ है। तो तीनों ही यहाँ पर हो जाएंगे करेक्ट, हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर D, all of the above. Pitt's India Act द्वारा शुरू की गई दोहरी प्रणाली निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा समाप्त की गई थी? ये समाप्त की गई थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी।
निम्नलिखित में से हड़प्पा सभ्यता को कौन से नाम से नहीं जाना जाता था? तो इंदु सिविलाइजेशन कहते थे, करेक्ट है। कांस्य युगीन सभ्यता कहते थे, प्रथम फर्स्ट अर्बन सिविलाइजेशन भी कहते थे, लेकिन इसको ताम्बवती कल्चर नहीं बोलते थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर टी डी नहीं बोलते थे किसी भी तरह से हड़प्पन सिविलाइजेशन को। इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? संभवनाथ का जो है सिंबल है अश्व, और अभिनंदन नाथ का मंकी है, और सुमति नाथ का गूस है, लेकिन जो ऋषभ देव है इनका वृषभ है, ये एलिफेंट नहीं है। ऑप्शन नंबर ए गलत है। बॉम्बे में भारत छोड़ो आंदोलन 1942 के दौरान भूमिगत रेडियो स्टेशन की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? ये की गई थी उषा मेहता के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से कौन सा जिन्ना के चौदह सूत्रीय मांगों का हिस्सा नहीं बना था? तो केंद्र और प्रांतों में किसी भी कैबिनेट में आधी मुस्लिम सीटें जो है ये चौदह पॉइंट डिमांड में नहीं था, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रास्फीति पर नियंत्रण का एक जो मेथड है वो नहीं हो सकता है? तो डिमांड कंट्रोल करना हो सकता है, सप्लाई कंट्रोल करना करेंसी की ये भी हो सकता है, रेशनिंग ऑफ गुड्स ये भी हो सकता है, लेकिन इंटरेस्ट रेट को घटा तो सकते ही नहीं है, वरना पॉइंट बी जो है इससे विरोध विरोधाभास हो जाएगा। अगर आपको मुद्रा की पूर्ति पर नियंत्रण करना है, ठीक है, तो उसके लिए इंटरेस्ट रेट बढ़ाना होगा, घटाने से नहीं होगा। किसी कंपनी के डिबेंचर धारक उसके देनदार होते हैं, ठीक है, पैसा लगाते हैं उनको मिलना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मुद्रा पूर्ति पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है? करेंसी सप्लाई पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है बैंकिंग क्षेत्र पर अमौद्रिक दायित्व। ऑप्शन नंबर डी। निम्न में से भारत के किस जिले का जनघनत्व न्यूनतम है? तो दिबांग वैली में जनघनत्व न्यूनतम है, ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से किस राज्य में कोई अनुसूचित जाति नहीं पाई जाती है? शेड्यूल्ड कास्ट नहीं पाई जाती है नागालैंड में। निम्न में से किस वर्ष को जनसंख्या का महान विभाजक वर्ष कहा जाता है? ग्रेट डिवाइड बोलते हैं 1921 को। ऑप्शन नंबर बी। निम्न में से उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? यह है Balrampur. Option number A Balrampur.
तो यहाँ से हम लोग बात करते हैं reasoning सेक्शन के बारे में, और यहाँ से लेकर 140 नंबर question तक जितने भी सवाल आएंगे सबको यहाँ पर सॉल्व करके समझाया जाएगा, एक्सप्लेन किया जाएगा। सबसे पहले है 115 नंबर, दर्पण में देखने पर, यानी जैसे ये एक घड़ी है, इसको आप सीधे सीधे नहीं देखते हैं, इस मिरर पे इसकी इमेज लेते हैं ये वाली और उसके बाद इसे देखते हैं। तो इस इमेज को देखने पर तीन बज के पंद्रह मिनट हो रहा है उस घड़ी में और आपसे पूछा जा रहा है कि अगर आप सीधे सीधे घड़ी देख लेते तो कितना समय उसमें हो रहा होता। तो जब भी एक्चुअल से मिरर या फिर मिरर से एक्चुअल जाना हो आपको तो जो भी टाइम दिया है उसे आप ग्यारह साठ में से सब्ट्रैक्ट कर लीजिए। ग्यारह साठ माइनस तीन पंद्रह, साठ में पंद्रह गया पैंतालीस, ग्यारह में तीन गया आठ, आठ बज के पैंतालीस मिनट उस घड़ी में हो रहा होगा। Option B. If the first day of the year which is not a leap year, हमें यहाँ पे ऐसे साल की बात करनी है जो कि लीप ईयर नहीं है, जैसे साल 2019, 2017, ये सब ऐसे जो साल हैं उनमें से कोई साल था उसका पहला दिन शुक्रवार था, बताइए उसका आखिरी दिन क्या होगा। तो अगर साल नॉन लीप ईयर वाला हो तो जो उसका फर्स्ट डे होता है वही उसका लास्ट डे बन जाता है, कोई गैप नहीं होता। जैसे 1 जनवरी 2017 को मान लिया सैटरडे था तो 31 दिसंबर 2017 को भी यही रहा होगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Friday, option A. A large cube is divided into 125 smaller cubes. एक बड़ा सा क्यूब था, इसको आपने काटना शुरू कर दिया और आपने इसको इस तरीके से काटा कि काटने के बाद आपको क्यूब ही मिला, कोई और फिगर आपको मिला नहीं। जानबूझ के आपने इस तरीके से इसकी कटिंग कर दी। The side of the smaller cubes obtained through this division is 7 cm। अब जितने भी छोटे-छोटे क्यूब मिले उनमें से हर एक की साइड 7 सेंटीमीटर थी। तो ये बताइए जिस क्यूब को आपने काटा है उसकी साइड कितनी रही होगी। तो यहाँ पे हम लोग लगा देंगे वॉल्यूम कंजर्वेशन मेथड कि जो शुरुआत में वॉल्यूम था वही आखिर का भी वॉल्यूम भी उतना ही था। हम ये मान के चलेंगे कि रास्ते में कोई भी मटेरियल वेस्ट नहीं हुआ। क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है? साइड का cube, volume of bigger cube यानी कि कैपिटल ए क्यूब, जहां पे कैपिटल ए क्या है? बड़े क्यूब की side, N into smaller cubes, volume of each smaller cube. क्योंकि अगर हम एक स्मॉलर क्यूब का वॉल्यूम लेंगे तो सिर्फ इतना कवर होगा, अगर हम एन का ले लेंगे तो इतना कवर हो जाएगा। हमको ये वॉल्यूम इस वॉल्यूम के इक्वल दिखाना है, तभी मैंने यहाँ पे एन से मल्टीप्लाई किया है into small A cube. Capital A यहाँ पे हमें बताना है तो इसको ऐसे का ऐसा ही लिखेंगे। कितने छोटे-छोटे क्यूब मिले हैं हमको? 125, तो हमने यहाँ पे रख दिया। और जो छोटा क्यूब है उसकी साइड सात है तो सेवन का क्यूब, इस 125 को लिखा जा सकता है पाँच का क्यूब और ये सात का क्यूब। दोनों तरफ क्यूब रूट लीजिएगा तो इधर ए हो जाएगा और आर एच एस में होगा फाइव इंटू सेवन यानी पैंतीस। तो बड़े क्यूब की साइड कितनी थी? पैंतीस सी एम, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन कोडिंग एंड डिकोडिंग से है। किसी कोड में गार्डन को एच वी एस से आपने कोडित कर दिया, उसी कोड पैटर्न को फॉलो करते हुए आप ब्राइड को कैसे कोडित कर पाएंगे? तो ये है वर्ड गार्डन, इनके न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट लिख देते हैं। जी का मतलब seven, A one, R eighteen, D four, E five और एन फोर्टीन। अब H V S A twenty two nineteen, अब ये आठ कहाँ से लाएं? सात और एक आठ, ये आठ आ गया। ये बाईस कैसे आया? अठारह और चार। तो कुल मिला के छः अल्फ़ाबेट से एक शब्द बना हुआ है, उसको आपने तीन अल्फ़ाबेट में कन्वर्ट किया तो उसके लिए आपको दो दो का ग्रुप बनाना पड़ेगा, जो कि हमने बना लिया, और उनके न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट को जोड़ना पड़ेगा। यहाँ पे उन्नीस है तो चौदह और पाँच उन्नीस। इसी पैटर्न को आगे फॉलो कर लेते हैं। देखिए वर्ड है आपकी बार ब्राइट, टू एटीन नाइन सेवन एट और ट्वेंटी, तो यहाँ पे होगा अठारह और दो बीस यानी टी, नौ सात सोलह यानी पी, बीस आठ अट्ठाईस, अट्ठाईस कुछ होता नहीं है, छब्बीस के बाद रिपीट हो जाती हैं चीज़ें। सत्ताईसवां ए होगा और अट्ठाईसवां क्या होगा? B, T P B, option B. यदि आप उत्तर की ओर चलते हैं, मान लीजिए इस पॉइंट से आपने अपनी जर्नी चालू करी, उत्तर की ओर गए, पता नहीं कितनी दूर गए लेकिन गए उत्तर की ओर ही, यहाँ पे आप रुक गए। इसके बाद आप दाएं मुड़ते हैं, आप ऐसे जा रहे थे, यहाँ से आपका दाएं किस ओर होगा? इस ओर होगा, और कुछ दूरी आपने यहाँ पे चली। इसके बाद आप फिर से दाएं मुड़ते हैं, ऐसे जा रहे हैं, यहाँ पे रुके तो दाएं कहाँ मुड़ेंगे? नीचे की ओर। उसके बाद इतनी दूर फिर चले गए। इसके बाद फाइनली आपको जाना है लेफ्ट। आप ऐसे आ रहे थे, यहाँ पे रुके, आपकी लेफ्ट डायरेक्शन क्या होगी? इस तरफ होगी। तो आप किस ओर जा रहे हैं अभी? अभी आप जा रहे हैं ईस्ट की ओर। इस पॉइंट से चालू हुए थे आप, इसके राइट में है, इसका मतलब ईस्ट में है, ऑप्शन बी, पूर्व में आप जा रहे हैं। एक स्त्री की ओर संकेत करते हुए दिवाकर ने कहा, क्या कहा? उसकी माँ का एकमात्र नाती, ये जो स्त्री है इसकी माँ यहाँ पे है, इनका नाती वो भी एकमात्र, कौन है वो? मेरा पुत्र है, ऐसा कहना है दिवाकर का।
अगर आप किसी औरत से ये कहते हैं कि आपकी माँ का एकमात्र नाती, तो या तो आप उस औरत के बेटे की बात कर रहे हैं या तो उस औरत के किसी भाई के बेटे की बात आप कर रहे हैं। लेकिन चूंकि यहाँ पे बता दिया गया कि जो नाती है वही दिवाकर का बेटा भी है और वो भी एकमात्र नाती है, यानी कि ये जो दिवाकर है इसका बेटा इधर है और ये रही वो औरत, ये रही इसकी माँ, यही बेटा जो है वो इनका नाती भी है इनका। तो ये दोनों क्या होंगे, आपस में पति पत्नी तो होंगे। तो वह स्त्री दिवाकर से कैसे संबंधित है, तो वो उसकी पत्नी है, ऑप्शन डी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है मैथमेटिकल ऑपरेटर से। इसके लिए आप सबसे पहले सारे नंबर्स लिख लेते हैं, नाइन, थ्री, फोर, एट और टू। नौ और तीन के बीच में है प्लस, जिसका मतलब है डिवाइड बाई। तीन और चार के बीच में डिवाइड बाई है, जिसका मतलब है इंटू करना है आपको। उसके बाद चार और आठ के बीच में माइनस का है, जिसका मतलब है आपको प्लस करना है। आठ और दो के बीच में इंटू का साइन है, जिसका मतलब है माइनस करना है। बस सॉल्व कर लेते हैं। ये तीन होगा, तीन चौक बारह, बारह आठ बीस, बीस में दो गम अठारह, ऑप्शन ए। अगला सवाल कोडिंग एंड डिकोडिंग से है, लेकिन ऐसे सवाल बहुत आसान से होते हैं। कागज को काजल कहा जाता है, काजल को पाउडर, और बाकी सारी चीज़ें आपके लिए यहाँ पे लिखी हुई हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ये देख लेना चाहिए कि आपसे एग्जैक्टली पूछा क्या जा रहा है। लड़कियाँ अपनी आँखों को सुंदर बनाने के लिए किसका उपयोग करती हैं, तो काजल को। काजल को क्या कहा जा रहा है, वही आपका यहाँ पे आंसर होगा। तो काजल को पाउडर कहा जा रहा है, तो इसका आंसर होगा पाउडर, ऑप्शन तीन। In a class of 41 students, Krishna is eighth from the bottom while Saumya is 10th from the top, and Prachi occupies the middle position in the whole class. तो कुल मिला के जैसे ये है, ये पूरी क्लास है, इसमें 41 स्टूडेंट्स हैं। उसमें कृष्णा की रैंक जो है बॉटम से यानी इधर से आठवीं है, तो इधर से कितनी होगी, L plus R minus one से निकाल लीजिए, top plus bottom minus one, ऐसे भी आप इसे लिख सकते हैं। टॉप यही हमें बताना है, बॉटम से इनकी रैंक है आठ, ये माइनस वन, इकतालीस में से सात गया तो बचा चौंतीस, तो टॉप से इनकी रैंक हो गई चौंतीस। तो कुल मिला के बात यह है कि टॉप से अगर रैंक इनकी चौंतीस है तो इसका मतलब यहाँ पे तैंतीस स्टूडेंट इनके पीछे हैं, ये थर्टी थ्री स्टूडेंट, ये कृष्णा है और इधर से इनकी रैंक चूंकि आठवीं है इसलिए सात स्टूडेंट इनके इस तरफ हैं, और ये तैंतीस सात चालीस इकतालीसवें स्टूडेंट ये खुद हैं। इकतालीस का हिसाब हो गया। Saumya is tenth from the top. Saumya का जहाँ तक सवाल है तो उनकी रैंक इधर से टॉप से दसवीं है, इसका मतलब नौ स्टूडेंट उनके पीछे हैं। तो सौम्या को इधर हमने रख दिया कहीं पे, और ये रहे नौ स्टूडेंट। ये तैंतीस स्टूडेंट ये पूरे हैं जिनमें से नौ यहाँ पे आ चुके हैं। तो ये जो स्टूडेंट हैं ये वाले कितने हो गए? ये वाले स्टूडेंट हो गए तैंतीस माइनस नौ यानी चौबीस। और जो प्राची हैं वो मिडिल पोजीशन पे हैं, यानी ये अगर इकतालीस स्टूडेंट हैं, प्राची इधर आ गई, तो जितने स्टूडेंट इनके लेफ्ट में होंगे उतने ही राइट में होंगे। तो ये रहे बीस स्टूडेंट और ये रहे बीस स्टूडेंट, और ये इकतालीसवीं स्टूडेंट ये खुद हो गई। ये प्राची का हिसाब हो गया। How many places below Krishna is Prachi? Krishna और प्राची की प्लेसेस में कितने का अंतर है ये बताना है। तो इसके लिए हमें इन दोनों लाइंस को मर्ज करना होगा, और मर्ज करने के बाद हम देखेंगे कि प्राची के इस तरफ बीस स्टूडेंट हैं जबकि कृष्णा के इस तरफ सात स्टूडेंट हैं। कृष्णा के बाद आने वाले स्टूडेंट सात हैं, प्राची के बाद आने वाले स्टूडेंट बीस हैं। तो हमें ये देखना है कि कृष्णा और प्राची के बीच में कितने स्टूडेंट आते हैं। बीस में से सात गया तेरह, इतने ही स्टूडेंट आते हैं। Option B thirteen. Out of five members standing in a row, एक लाइन है उसमें पांच मेंबर्स हैं, किस तरीके से हैं वो आगे पता चलेगा। R is to the right of U and to the left of Q. R जो है यू के तो राइट में है, यू इधर है, इसके राइट में आर आ जाएगा, लेकिन यही आर क्यू के लेफ्ट में भी है, तो क्यू इधर आया, आर उसके लेफ्ट में हो गया। P is to the right of Q, Q के इस राइट में पी आ गया, and to the left of S, लेकिन यही पी एस के लेफ्ट में है, तो एस इधर आया, इसके लेफ्ट में पी आ गया। तो U R Q P S पांच मेंबर हो गए। Which member is in the middle, कौन है बीच में? तो क्यू है, बिकॉज दो उसके लेफ्ट में है और दो ही इसके राइट में है। Option D. Arrange the following words according to the dictionary. Dictionary के हिसाब से अंग्रेजी के इन शब्दों को ऑर्डर में सजाइए। तो एल तो खैर सब में कॉमन है, लेकिन एल के बाद कहीं पे ए है, कहीं पे आई और कहीं पे यू। तो एल के बाद क्या आना चाहिए सबसे पहले? ए। एल ए में भी दो पॉसिबिलिटी हैं, पहला भी सही हो सकता है, पांचवा भी, लेकिन लैंग्वेज सिंगल वर्ड है, इसको पहली प्रायोरिटी।
मिलनी तो चाहिए, लेकिन लैंड लॉर्ड अलग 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 नहीं, ऐसे एक साथ लिखा जाता है। तो लैंड अगर हम कॉमन भी ले लें पहले और पांचवें में, तो एल ए एन डी के बाद इधर एल है और इधर है जी। तो वैसे देखा जाए तो जी पहले आना चाहिए, लेकिन अलग अलग अगर हम माने तो यहाँ पे एल ए एन डी के बाद कुछ भी नहीं है, जबकि यहाँ पे जी है, तो कुछ भी नहीं है, इस वजह से पांचवा पहले सिलेक्ट होगा। पांचवा इसलिए सिलेक्ट करना पड़ा क्योंकि पहला वाला जो वर्ड है वो ऑप्शन में है ही नहीं कहीं पे, तो पांचवें के बाद पहला आएगा। फाइव वन, फाइव वन में भी दो पॉसिबिलिटी हैं, ए और सी, बाकी के दोनों ऑप्शन कैंसिल हो गए। पाँच एक एल ए वाला हिसाब हो गया। उसके बाद एल आई आना चाहिए कि एल यू आना चाहिए, तो एल आई आना चाहिए, उसमें भी दो पॉसिबिलिटी हैं, दो और तीन में से। यहाँ पे देखिए एल आई टी, यहाँ पे एल आई ई, वैसे ही देखने की ज़रूरत नहीं थी, तीन तीन दोनों में कॉमन हो गया, लेकिन तीन के बाद दो ही तो आना चाहिए ना, एल आई वाला जो क्रम है वो टूटना नहीं चाहिए। तो पाँच एक तीन के बाद दो, यही सही होगा, ऑप्शन सी। एल यू सबसे लास्ट में आएगा, चौथा सबसे लास्ट में है, बस यही सही है। ये जो वर्ड है यहाँ पे अडल्ट्रेशन, इनके सभी लेटर्स का यूज़ करते हुए कौन सा शब्द आप नहीं बना सकते। रिटर्न देखते हैं बनता है कि नहीं। R E T U R, दोबारा आर तो यहाँ पे है नहीं, तो बस दो आर यहाँ पे आ गए, तो ऊपर जब दो आर है ही नहीं तो कैसे बन गया ये, नहीं बनना चाहिए था। ऑप्शन ए को टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है नंबर सीरीज का, जिसमें 77, 49, 36, 18 और यहाँ पे क्या आएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे डिफरेंस लेने का हम लोग सोच सकते हैं, क्योंकि दो दो डिजिट के सारे यहाँ पे नंबर हैं और यहाँ पे आखिर में आंसर एक डिजिट का आ रहा है। तो डिफरेंस अगर हम लेंगे तो इधर 28 का, इधर 13 का, आगे यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाएगी, इधर 18 का। तो अगर हम लोग यहाँ पे 28 फिर 13 मतलब 15 लेस कर दिया, फिर 5 लेस किया, तो अब की बार हम क्या लेस करें पता ही नहीं लगेगा। एक लॉजिक यहाँ पे और समझ में आता है हमको, अगर 77 को 77 ना पढ़ के 7 और 7 पढ़ें और दोनों को इंटू करा दें तो उनचास आ जाता है, वही आगे दिया है। ऐसे ही उनचास को 4 और 9 पढ़ें और इनको इंटू करा दें तो चार निम्मे छत्तीस, वही आगे दिया है। ऐसे ही थ्री सिक्स ज़ा एटीन, तो वैसे ही वन एट ज़ा एट हो जाएगा ना। आंसर कौन सा हो जाएगा, बी एट। इसमें बताइए एनालॉगी, जिस तरीके से साइनोलॉजी का संबंध कुत्तों के साथ है तो ओलेरी कल्चर का किसके साथ होगा। साइनोलॉजी में हम लोग कुत्तों का अध्ययन करते हैं तो ओलेरी कल्चर में किसका अध्ययन करते हैं, तो हम वहाँ पे सब्जियों का अध्ययन करते हैं, ऑप्शन ए।
यहाँ पे A is equal to one, B is equal to three, C is equal to five, ये सब चीज़ें दी गई हैं कि आपको ये सारी वैल्यूज़ लेनी है। तो हेट, हेट में आपको एक्चुअल न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट ना लेते हुए इसी पैटर्न पे न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट सिलेक्ट करना है और बताना है कि इनको जोड़ने पर न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट का सम क्या होगा। H A T E, A one है, बी तीन है, सी पाँच है, तो डी सात होगा, ई नौ होगा, एच होगा ग्यारह। तो ग्यारह यहाँ पे लिख लीजिए, एच की हमें ज़रूरत है। ए वन है ये हमें पता है, ई नाइन है ये भी पता है, टी तक जाना पड़ेगा। I J K L M N O P Q R S और टी। ग्यारह के बाद तेरह, पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, इक्कीस, तेईस, पच्चीस, सत्ताईस, उनतीस, इकतीस, तैंतीस और पैंतीस। तो इधर लिख देंगे पैंतीस, पैंतीस ग्यारह छियालीस एक सैंतालीस। यहाँ पे इतने से काफ़ी नहीं होगा, चारों ऑप्शन में ही नहीं है जो हमारे पास वैल्यूज़ मिल रही हैं इनको ऐड करके। तो डी, डी सेवन होगा, ई नाइन होगा, एच इलेवन होगा। एच सही लिखा है, ए भी सही लिखा है, ई नाइन ये भी सही लिखा है। I J K L M N O P Q R S T, thirteen fifteen seventeen nineteen twenty one, तेईस पच्चीस सत्ताईस उनतीस इकतीस तैंतीस और पैंतीस। लेकिन बीच में एफ और जी तो छूट ही गया, तो इलेवन और थर्टीन इधर देना था। एच हो जाएगा फिर फिफ्टीन, एच यहाँ पे हम ले लेंगे फिफ्टीन, यहाँ पे फिर seventeen nineteen twenty one twenty three twenty five seven nine thirty one thirty three thirty five thirty seven thirty nine, उनतालीस होगा इधर, उनतालीस पंद्रह चौवन, चौवन नौ तिरसठ एक चौंसठ। अब आ गया सही आंसर। गलती ये हो गई थी कि एफ और जी बीच में ही ड्रॉप कर दिया था, तो चौंसठ यहाँ से करेक्ट हो गया, ऑप्शन दो।
Which of the following is the number in which the result is 240 by adding the number and its square. उस नंबर को और उसके स्क्वायर को जोड़ने के बाद 240 आना चाहिए। वो नंबर क्या होगा? ऑप्शन के हिसाब से जाते हैं फिर। ऑप्शन ए के हिसाब से नंबर है 15, इसका स्क्वायर होगा 225। क्या इनका सम 240 होगा? बिल्कुल होगा, इसीलिए 15 ही वो नंबर होगा, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन डायरेक्ट कोडिंग का है। क्वाइन को ये लिखा जाता है, अंटिल को ये, तो कोकोनट को क्या लिखेंगे? तो डायरेक्ट कोडिंग का एग्जाम्पल ये इसलिए भी है क्योंकि यहाँ पे क्वाइन और अंटिल में जो भी अल्फ़ाबेट यूज़ हुए हैं एग्जैक्टली वही अल्फ़ाबेट कोकोनट में भी यूज़ हुए हैं। तो डायरेक्ट कोडिंग का मतलब ये है कि न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट आपको एक्चुअल वाले लिखने की ज़रूरत नहीं है, जो जिसके सामने है वही उसका न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट भी हो जाता है। सी के सामने 8 है तो सी बराबर 8 रखिए, इधर 8 रखिए, तो आपको 8 और 8 एक के गैप के बाद चाहिए, वो भी शुरुआत में, और ऐसा बी और सी में हो रहा है, बाकी कहीं भी नहीं। ए और डी काट दीजिए। उसके बाद बी और सी में अगर आप देखेंगे तो बी में लास्ट में 3 है, सी में 1 है। इनमें से जिसका भी हमें पता चल गया तो बस वही सही हो जाएगा। लास्ट में यहाँ पे है टी, टी इधर से तीसरा है, यू एन टी, ये 3 होगा लास्ट में। बी को टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। Which letter of the alphabet is 7 to the left of eighteenth from the left? Left hand side से यानी इधर से जो भी 18वां है उसके भी लेफ्ट हैंड साइड से यानी उससे पीछे आप 7वें स्थान पे पहुंच जाइए और बताइए क्या नंबर, इनफैक्ट क्या लेटर होगा वहां पे। तो ऐसे चले थे 18वें पे पहुंच गए, उसके बाद बैक मार दिए 7, तो गए कितना, 18 माइनस 7 यानी 11। अगर लेफ्ट लेफ्ट दोनों दिया हो तो बस डिफरेंस निकाल लेंगे आप। 18 में 7 गया 11, 11 किसका न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट होता है तो के का, option D. 30% of the sum of two numbers is equal to 40% of the difference. अगर दो नंबर x और y हैं तो सम होगा x प्लस वाई, और अगर ये मान लिया जाए कि x बड़ा है y से तो डिफरेंस क्या होगा, x माइनस वाई। ये सम है और ये है डिफरेंस। सम का हमें चाहिए 30% यानी 3/10। 30% का मतलब यही होता है, 30/100 यानी 3/10। ये हमने ले लिया सम का। अब यही चीज़ बराबर हो जाएगी किसके, चालीस परसेंट ऑफ द डिफरेंस, ये जो डिफरेंस है एक्स माइनस वाई, इसका चालीस परसेंट लीजिए, चार बटे दस लीजिए, दस से दस कैंसिल कीजिए, इधर मल्टीप्लाई करने के बाद लिखेंगे three x plus three y और उधर हो जाएगा four x minus four y, यानी x is equal to seven y. X by y बड़े से छोटे का हमें रेशियो चाहिए था, देखिए लिखा हुआ है what is the ratio of big number and the smaller, x बटे में वाई जो कि हो जाएगा सात बटे में एक, ऑप्शन सी। जब एक समूह के प्रत्येक सदस्य को छः सेब वितरित किए गए थे तो एक सेब बच गया था। तो उसके बाद दूसरी सिचुएशन ये है कि जब प्रत्येक व्यक्ति को सात सेब दिए गए तो एक व्यक्ति को कोई सेब मिला भी नहीं। बताइए उस पर्टिकुलर ग्रुप में कितने लोग थे? तो ऑप्शन से करते हैं फिर। पहले ऑप्शन के हिसाब से पंद्रह थे, तो पहली सिचुएशन के हिसाब से पंद्रह लोगों को कितने सेब मिले होंगे? हर एक को छः मिले हैं तो पंद्रह को फिफ्टीन सिक्स नाइन्टी सेब मिले होंगे, लेकिन एक सेब बच गया था, यानी आपके पास इक्यानवे सेब थे। हर एक को अगर आपने छः दिए तो नब्बे ही आप दे पाए, एक आपके पास बचा रह गया। दूसरी सिचुएशन देखते हैं, अगर आप हर एक को सात दोगे तो पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, एक सौ पाँच सेब आपके पास होने चाहिए तभी आप दे पाएंगे, लेकिन आपके पास तो इक्यानवे है ना, तो चौदह कम पड़ गए इसका मतलब। तो इस सिचुएशन के हिसाब से एक व्यक्ति को कोई सेब नहीं मिलना चाहिए, यानी सात सेब कम पड़ जाने चाहिए, बिकॉज हर एक व्यक्ति को आप सात ही दे रहे हैं। सात सेब आपके पास कम पड़ने चाहिए, लेकिन यहाँ पे तो चौदह कम पड़ रहे हैं, तो बस ये वाला ऑप्शन गलत हो गया। दूसरे ऑप्शन के हिसाब से आठ, अगर आप हर एक को आठ देते हैं तो एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट आपने दे दिए और आपके पास एक कम पड़ गया, मतलब एक सेब आपके पास शेष बच गया, आपके पास फोर्टी नाइन हो गए। लेकिन अगर आप हर एक को अभी आठ देने लगे तो एट, आठ नहीं मतलब सात, आठ तो लोग हैं, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, तो क्या देखिए सात का डिफरेंस है, जी हाँ उतने का ही है, तो इसको टिक करके आगे बढ़ जाएंगे। सात का डिफरेंस लेना हमारे लिए क्यों इतना इम्पोर्टेंट हुआ, क्योंकि इसमें लिखा हुआ है एक व्यक्ति को कोई सेब नहीं मिला और दूसरी सिचुएशन के हिसाब से ऐसा हुआ, यानी हर एक व्यक्ति को आप सात दे रहे थे तो एक व्यक्ति को कितने देंगे, ऑब्वियस सी बात है सात देंगे, तो सात सेब आपके पास कम होने चाहिए और उतने ही कम पड़ रहे हैं ऑप्शन दो के हिसाब से, तभी इसको करेक्ट फॉर्म में हमने ले लिया।
हर्ष की आयु 40 वर्ष है और हेमा की है 60 वर्ष। कितने वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात तीन बटे में पाँच था? तो ऑप्शन के हिसाब से चलते हैं फिर। ये हर्ष हैं और ये है हेमा। हर्ष हैं 40 साल के और हेमा है 60 साल की। 10 साल पहले हर्ष रहे होंगे 30 साल के, हेमा रही होंगी 50 साल की। इस समय क्या इनकी एज का रेशियो तीन बटे पाँच है? तीस बटे पचास, यानी तीन बटे पाँच इतना ही है। ऑप्शन ए। पिता की उम्र उसके पुत्र की उम्र की चौगुनी है। ये फादर है, ये सन है। सन अगर एक्स साल का है अभी तो फादर चार गुना यानी फोर एक्स साल के रहे होंगे। पाँच वर्ष पहले पिता की एज से पाँच साल कम कीजिए, सन की भी एज से पाँच साल कम कीजिए। पाँच साल पहले पिता की जो एज थी यानी फोर एक्स माइनस फाइव, वो क्या थी उस समय? वो बराबर थी पुत्र की एज की नौ गुनी थी, यानी नाइन टाइम्स ऑफ पुत्र की एज यानी x minus five. Four x minus five is equal to nine x minus पैंतालीस, यानी पाँच एक्स बराबर चालीस, एक्स बराबर आठ। पिता की वर्तमान आयु बताइए। फोर एक्स, फोर एट ज़ा थर्टी टू, ऑप्शन बी। एक सौ सैंतीस नंबर में स्टेटमेंट और अजम्पशन के ऊपर सवाल है। Better an oops than what if. What if का मतलब ये है कि काश मैंने उस काम को करने का प्रयास किया होता। उप्स मतलब उस काम में मैं सफल नहीं हो पाया, अगर मैंने ये कर लिया होता तो शायद हो जाता। तो उप्स यानी ट्राई करने के बाद असफल होना ज़्यादा अच्छा है इंस्टेड कि आप उस काम को करें ही ना एकदम। तो क्या ये बात सही है? बात तो एकदम सही है, किसी भी काम को देख के भागने से अच्छा है कि उसको करने का प्रयास किया जाए। अजम्पशन में हम यही देखेंगे कि ये जो बात बोली गई वो क्या सोच के बोली गई। तो पहला है you must try before giving up by seeing the problem. Problem को देख के हार मानने से अच्छा है कि उस पर ट्राई किया जाए। एकदम सही बात है, यही सोच के बोला गया होगा। दूसरा है इवन इफ़ यू फेल, अगर आप सफल नहीं भी होते हैं, you will learn how not to tackle the problem. इससे आपको ये पता चलेगा कि कौन-कौन से ऐसे तरीके हैं जिनसे समस्या नहीं सुलझाई जा सकती। तो एकदम सही है, फेल होने का मतलब यही तो होता है कि ये वो तरीका नहीं था इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का। तो दोनों ही सूरतें अपनी अपनी जगह पे सही हैं, इन्हीं दोनों को सोचते हुए ऊपर वाली बात बोली गई थी। तो इसका आंसर होगा दोनों अजम्पशन सही हैं, कोई भी ऐसी नहीं है जो कि गलत है। Both one and two are implicit, option चार। 138 में एनालॉगी है, जिस तरीके से ए सी डी एफ का संबंध सी जी जे एन के साथ है तो बी ई एच आई का किसके साथ होगा? तो ए से सी प्लस टू, दो का गैप, सी से जी प्लस टू, डी से जे चार दस यानी कि प्लस सिक्स। एफ से एन, एफ छः एन चौदह, आठ का गैप। तो पहले दो का, फिर उसके बाद चार का, फिर छः का, फिर आठ का गैप आपने ले लिया। तो इतने का ही गैप आपको बी ई एच आई में लेटर वाइज लेना पड़ेगा। तो दो में दो का गैप यानी चार, ई पाँच, पाँच में चार का गैप यानी नौ, एच एट, आठ में छः का गैप चौदह, उसके बाद में है आई मीन्स नाइन। अब की बारह में आठ का गैप चाहिए तो नौ आठ सत्रह, चार D nine I fourteen N seventeen Q. तो डी आई एन क्यू यहाँ से करेक्ट हो गया, ऑप्शन दो। A man is facing west, इस पॉइंट पे मान लीजिए वो खड़ा है और अपना फेस वो यहाँ की ओर करे हुए है। He turns 45 degree in the clockwise direction and then another 180 degree in the same direction. तो क्लॉकवाइज उसने दो बार टर्न लिया, एक बार 45 का और दूसरी बार 180 का। तो टोटल कितना टर्न लिया क्लॉकवाइज? 225। क्लॉकवाइज की जो डायरेक्शन होती है हमेशा पॉजिटिव लेते हैं, तो क्लॉकवाइज वो ले चुका है 225। उसके बाद then 270 degree in the anti clockwise direction, इसके बाद उसने एंटी क्लॉकवाइज एक ही बार टर्न लिया और वो भी 270 डिग्री का। तो जब भी इतनी इतनी बड़ी बड़ी वैल्यूज़ होती हैं, पहले एंटी क्लॉकवाइज में नेगेटिव लगा देते हैं। तो आप हमेशा करते हैं clockwise minus anti clockwise, 225 minus 270 यानी माइनस पैंतालीस। अब ये जो नेट टर्न है इसका साइन बहुत मायने रखता है। साइन से ये डिसाइड होता है कि जहाँ भी इस पर्सन का फेस है तो उससे वो क्लॉकवाइज मुड़ेगा कि एंटी क्लॉकवाइज। तो ये माइनस का साइन है, इस वजह से जहाँ भी ये फेस कर रहा है उससे 45 डिग्री आप इसको रोटेट करा दीजिए, वो भी एंटी क्लॉकवाइज। एंटी क्लॉकवाइज मतलब ये इस डायरेक्शन में घड़ी नहीं चलती है ना, ऐसे से ऐसे, तो इतने डायरेक्शन में आपको रोटेट कराना है 45। मान लीजिए यही वैल्यू प्लस में आती तो अब आप क्लॉकवाइज चले जाते। अगर 90 जाएंगे तो इधर जाएंगे, 45 गए हैं ना, मतलब आधा गए हैं, ये 45, तो अभी इस पर्सन का फेस इधर होगा। ये डायरेक्शन कौन सी है? वेस्ट और साउथ के बीच में, यानी साउथ वेस्ट। तो साउथ वेस्ट यहाँ से करेक्ट हो गया, ऑप्शन एक। इस वाले क्वेश्चन पेपर का आखिरी क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, 140 नंबर। एक परिवार में पति पत्नी, दो बेटे और दो बेटियां हैं। सभी महिलाओं को रात में खाने पर आमंत्रित किया गया। महिलाएं सारी चली गईं बिकॉज वो इनवाइटेड थीं डिनर पे। दोनों बेटे खेलने के लिए बाहर गए। अब यहाँ पे ये आर्गुमेंट नहीं करेंगे कि बेटे की भी तो पत्नियाँ हो सकती हैं, जिनकी पत्नियाँ होती हैं वो बाहर ऐसे खेलने के लिए तो जाते नहीं हैं, और अगर जाते भी हैं तो यहाँ पे मेंशन होना चाहिए था।
ये बात दी हुई होनी चाहिए कि बेटे भी मैरिड हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। पति ऑफिस से आए नहीं थे तो बताइए घर पे कौन था? तो हस्बैंड वाइफ, दो बेटे S one S two, son number one और टू, दो बेटियां D one D two, daughter number one और टू, इतने लोग हैं उस परिवार में। इसके अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है वहाँ पे, कोई भी नहीं है। मतलब पति ऑफिस से नहीं लौटे, वाइफ और दोनों बेटियां, चूंकि तीनों महिलाएं हैं इस वजह से डिनर पे आमंत्रित थीं, बेटे चले गए थे बाहर खेलने के लिए, तो घर पे कौन बचा? कोई भी नहीं बचा, घर पर कोई नहीं था। ऑप्शन चार, यही हमसे पूछा है।